Hey everyone, मैं हूं प्रति और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Trance Tarot 369 में। सो गाइज, आज हम देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आपके जो पर्सन हैं नो कांटेक्ट में हैं, आपसे उनका कुछ कांटेक्ट नहीं है। आ, आप में से कई लोगों के जो पार्टनर हैं वो थर्ड पार्टी में हैं, कई लोगों के जो पार्टनर हैं वो उनको बिना बताए छोड़कर चले गए हैं, कई लोगों के बीच में कास्ट, रिलीजन, ये सारी सारी चीज़ें हैं। सो गाइज, आज देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि अब आगे क्या होने वाला है इस रिलेशनशिप में। Okay, so universe, my guide, my god, my angels, please divinely guide करें और बताएं कि इस रिलेशनशिप में अब आगे क्या होने वाला है। सो, देखिए गाइज, हमेशा की तरह एक टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग होने वाली है। So please keep an open mind. Okay okay universe, please divinely guide करें और बताएं कि इस रिलेशनशिप में मेरे व्यूअर्स और उनके पार्टनर के बीच में अब आगे क्या होने वाला है, इस रिलेशन में आगे और क्या होने वाला है। यूनिवर्स प्लीज़ डिवाइनली गाइड करें और बताएं इस रिश्ते में और क्या होने वाला है आगे। यूनिवर्स प्लीज़ डिवाइनली गाइड करें और बताएं। Okay, so here we go. Okay, Page of Wands. Okay, the Moon. Okay, Aries, Leo, Sag, Moon, Cancer, Pisces, Scorpio, Aries, Leo, Sag. Okay, Ten of Pentacles. All right, ठीक है। तो गाइज देखिए यहाँ पर बॉटम ऑफ द डेक हमारे पास हर्मिट निकल कर आया है। Taurus, Virgo, Capricorn and Virgo किसी के लिए यहाँ पर स्ट्रॉन्ग हो सकता है। ओके, ऑलराइट, तो चलिए गाइज रीडिंग को करते हैं शुरू बिना कुछ देर किए। अब यहाँ पर गाइज आप में से बहुत सारे लोग जो हैं उनके जो पार्टनर हैं, ओके ऑलराइट, ठीक है। सो गाइज आप लोगों में से बहुत सारे जो लोग हैं, मेरे जो व्यूअर्स हैं, इनके जो पार्टनर हैं, अभी आपके रिश्ते में आगे क्या होने वाला है, तो ये जो हैं आपके साथ बाहर घूमने फिरने का प्लान बना रहे हैं, सोच रहे हैं कि आपकी, आपको अपनी ज़िंदगी में वापस लाया जाए। और ये जो बात मैं कह रही हूँ ये सिंगल्स के लिए कह रही हूँ यहाँ पर, हालांकि यहाँ पर मैरिड लोगों के लिए भी कुछ मैसेजेस निकल कर आए हैं। मैरिड लोगों के लिए मतलब जो लोग मैरिड पर्सन से डील कर रहे हैं उनके लिए भी कुछ मैसेजेस यहाँ पर निकल कर आए हैं, पर ये जो मैसेजेस मैं बता रही हूँ ये सिर्फ सिंगल्स के लिए है। सो सिंगल्स आपके जो पर्सन हैं वो चाहते हैं कि आपके साथ एक पैचअप करें, आपके साथ घूमना फिरना चाहते हैं, ट्रैवल करना चाहते हैं। फ़िलहाल ये आपको कमिटमेंट नहीं दे सकते, लेकिन फिर भी एक रोमांटिक डेट पर आपके साथ जाना चाहते हैं। इनको ऐसा लगता है कि अभी हमें एक दूसरे के साथ थोड़ा फ़न टाइम स्पेंड करने की ज़रूरत है। इनको ऐसा लग रहा है कि थोड़ा एक्साइटमेंट और थोड़ा स्पार्क और होना चाहिए इस रिलेशन में, जो कि इन्होंने पहले मिस किया है। अब इनको ऐसा लगता है कि शायद इन्होंने अपनी भावनाएँ आपसे छुपाई हैं और अब इनको ये जो है भावनाएँ आपको बतानी चाहिए। और गाइज़ यहाँ पर मुझे आप में से कई लोगों के लिए ऐसा ऐसे वाइब्स मिलते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं ये बहुत जल्दी आपसे कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे, आपसे कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। ओके, यहाँ पर गाइज आप में से कई लोगों को अपने पार्टनर की तरफ से गुड न्यूज़ मिलने वाली है, बहुत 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 अच्छी न्यूज़ मिलने वाली है। या तो आपके पार्टनर आपसे कम्युनिकेट करने वाले हैं, अगर बहुत दिनों से इन्होंने आपके साथ में nocontactsituation बना के रखी थी तो अब ये जो है सोच रहे हैं कि यहाँ पर अब इनको जो है आपसे कांटेक्ट बनाना है और आपकी तरफ आना है। आप में से कई लोग ऐसे हैं गाइज जिनके पार्टनर एकदम इंटेंस इमोशंस के साथ में गुजर रहे हैं, लेकिन अभी वो सोच रहे हैं कि जो बातें उन्होंने आपसे छुपाई हैं, जो डिसलॉयल्टी की है, आप में से कई लोगों के पार्टनर ऐसे हैं जिन्होंने आपके साथ में डिसलॉयल्टी की है, आपको छोड़ के चले गए हैं, आपको चीट किया है, आपको धोखा दिया है किसी और के लिए। कुछ लोगों के केस में यहाँ पर किसी और की जब मैं बात करती हूँ तो वो किसी और आ, उनकी फैमिली भी हो सकती है यहाँ पर, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर इस वक्त कोई कॉन्क्रीट स्पेसिफिक पर्सन का कार्ड निकल कर नहीं आया है। ओके, सो यहाँ पर गाइज आपके जो पार्टनर हैं मुझे कन्फेशन के मोड में नज़र आ रहे हैं। ऐसा लगता है कि वो आपके पास आएंगे वापस और आकर आपको जो है आ, सारी सच्चाई बताने के ख्याल में है। इनको लग रहा है कि इन्होंने आपके साथ ठीक नहीं किया है, आपको छोड़कर चले गए हैं। कुछ सच है जो ये आपके सामने आकर बताना चाहते हैं। आपके रिश्ते में ये कुछ क्लैरिटी आपको देना चाहते हैं। जो चीज़ें छुपी हुई थी, पर्दे में थी, उन चीज़ों को ये पर्दे से बाहर लेकर आना चाहते हैं। मुझे यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा कुछ रियलिटी चेक करते हुए दिखाई देते हैं गाइस। ऐसा लगता है कि इनको जो है अब कंफ्यूजन में नहीं रहना है, जो चीज़ें जैसी है ये उनको वैसे ही देखना चाहते हैं और बहुत ज़्यादा डे ड्रीमिंग कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि काश मैं ऐसा करता या ऐसे करती तो ऐसा हो जाता, वैसे करती तो वैसा हो जाता, पर मैं सही तरह से अपने रास्ते को चुन नहीं पाया या चुन नहीं पाई और अब मुझे ज़रूरत है एक रियलिटी चेक करने की, एक रियलिटी में जाने की और एक चीज़ को, एक डायरेक्शन को डिसाइड करने की कि मुझे किस डायरेक्शन में जाना है। ओके, सो गाइज यहाँ पर इस विद दिस सेवन ऑफ कप्स यहाँ पर बहुत सारे लोगों के लिए ये भी पॉसिबिलिटी है कि आपके पार्टनर की लाइफ में गाइज एक से या दो से ज़्यादा लोग अवेलेबल हैं और यहाँ पर ये बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज भी हैं, डे ड्रीमिंग भी करते हुए नज़र आते हैं। लेकिन यहाँ पर जो है आपके पार्टनर मुझे एक पोटेंशियल पार्टनर को देखते हुए नज़र आ रहे हैं और उनको पता है कि जो है उनके जो पोटेंशियल पार्टनर हैं वो कौन हैं और अब उनको किस डायरेक्शन में जाना है। कम्युनिकेशन करना चाहते हैं गाइज, कम्युनिकेट करना चाहते हैं। यहाँ पर आप में से कई लोगों के जो पार्टनर हैं वो मैरिड लोगों से आप डील कर रहे हैं गाइज, तो ये आपको छोड़कर चले गए थे, तो अभी ये सोच रहे हैं कि ये आपसे कम्युनिकेट करेंगे। कुछ लोगों के केस में गाइज यहाँ पर टोटल डिटैचमेंट की फीलिंग मिलती है और एक किसी मिरेकल के होने का वेट यहाँ पर किया जा रहा है, लेकिन मिरेकल यहाँ पर हो नहीं पा रहा है, चीज़ें मैनिफेस्ट नहीं हो पा रही हैं। जाने अनजाने आपके पार्टनर मैनिफेस्ट करना ज़रूर चाहते हैं, लेकिन ये चीज़ें जो है इनके लिए मैनिफेस्ट नहीं हो पा रही है। फ़िलहाल के लिए डिटैचमेंट की फीलिंग में चले गए हैं, अपने आप को अकेला समझ रहे हैं। इनको लग रहा है कि आ, कोई नहीं है जिनके साथ ये अपना दुख बांट सके, पेन बांट सके। एक अलोननेस की फीलिंग में यहाँ पर मुझे जाते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन यहाँ पर इस अलोननेस की फीलिंग में इनको बहुत कुछ सेल्फ रियलाइजेशन भी होते हुए मुझे दिख रहे हैं। गाइज यहाँ पर जो आज जो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, आज जिस चीज़ के लिए हमने रीडिंग निकाली है, तो यहाँ पर गाइज बहुत क्लियर क्लियर मैसेजेस निकल कर आ रहे हैं कि आपके जो पार्टनर हैं वापस आना चाहते हैं आपके पास और इस रिश्ते में वो जो है एक सुधार चाहते हैं, कम्युनिकेशन चाहते हैं, एक जुड़ाव चाहते हैं, एक लिंक जो है उस लिंक को वापस चाहते हैं बनाना। और यहाँ पर इनको ऐसा फील हो रहा है कि इनके जो चुने हुए ऑप्शंस थे उसमें से जो बेहतर ऑप्शन है यहाँ पर अब उसी डायरेक्शन में इनको जाने का मन कर रहा है। Okay, alright, so universe please zen से हमें कुछ और कार्ड्स दे दीजिए फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग के मेरे व्यूअर्स के जो पार्टनर हैं वो क्या सोच रहे हैं इस रिलेशन में, अगला कदम क्या होना चाहिए उनका। कुछ तो हमारे पास यहाँ पर निकल कर आ गए हैं मैसेजेस गाइज। आ, बहुत सारे लोगों में से आपके जो पार्टनर हैं आपको मैसेजेस करने वाले हैं और आपको किसी ना किसी तरह से कांटेक्ट करेंगे, कम्युनिकेशन करेंगे, इस रिश्ते को आगे बढ़ाएंगे। और अगर ये जैसे ही इस तरह से कुछ होता है, आपके पास कम्युनिकेशन आता है, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आकर मुझे ज़रूर बताएं। ओके, फ्रेंडलीनेस देखिए गाइज, मिस कर रहे हैं अपने उस रिलेशन को, दिल और दिमाग काबू में नहीं है, डायरेक्शन लेस हो रहे हैं, इनको समझ नहीं आ रहा है किधर जाऊं, क्या करूं।
ओके, कुछ है इनकी ज़िंदगी में जिसको ये ख़त्म करना चाहते हैं, दी एंड, वहाँ पर एक पॉज लगा देना चाहते हैं और चीज़ों को नए सिरे से शुरू करना चाहते हैं। ओके, ऑल राइट, बहुत करेज इकट्ठा कर रहे हैं गाइज अपने दिल में। और हमारे पास यहाँ पर ब्रेक थ्रू का कार्ड है गाइज। बहुत हुआ अब बस, बहुत हुआ अब बस सक्सेस चाहिए इनको इस रिलेशनशिप में और इस सिचुएशन में इनको अब सक्सेस चाहिए, ये आप किसी की नहीं सुनेंगे। ओके सो गाइज देखिए यहाँ पर भी हमारे पास क्लियर कट मैसेजेस निकल कर आ गए हैं। यहाँ पर अब ये बिल्कुल एक माइजर की तरह एक्ट नहीं करेंगे, अब इनके पास जो प्यार का खजाना है वो प्यार का खजाना लुटाएंगे। एंड ब्यूटीफुल कार्ड, ये देखिए गाइज लवर्स का कार्ड है जस्ट बिलो द माइजर। सो यहाँ पर गाइज आप में से कई सारे जो लोग हैं सोलमेट के जर्नी में हो सकते हैं और नॉट इवन सोलमेट, यहाँ पर मुझे ट्विन फ्लेम और सोलमेट दोनों के ही कार्ड्स जो हैं वो नज़र आते हैं। एक तरफ हमारे पास फ्रेंडलीनेस का कार्ड है, this is the card of two of cups in our tarot and this is the lovers card. ये तो आप सभी को पता ही है गाइज कि ये कार्ड क्या है। तो गाइज यहाँ पर देखिए <clears throat> एक अपने कनेक्शन को मिस करते हुए बहुत नज़र आ रहे हैं आपके पार्टनर। ऐसा लग रहा है कि एक एक एम्प्टीनेस की फीलिंग से गुजर रहे हैं, कुछ है उनकी ज़िंदगी में जो उनको ख़त्म करना है और अपने एक रिलेशन को नई शुरुआत देना चाहते हैं, एक नए सिरे से सब कुछ शुरू करना चाहते हैं, एक नया विजन रखना चाहते हैं। डायरेक्शन लेस हो चुके हैं फ़िलहाल, समझ में नहीं आ रहा है उनको, दिल कहीं दिमाग कहीं जा रहा है। ट्रैवलिंग का कार्ड है, दिल कहीं घूम रहा है, दिमाग कहीं और ही घूम रहा है। प्रेजेंट कंडीशन में वो कहीं और ही है, लेकिन वो जो है एक एक्शन लेना चाहते हैं। देखिए बहुत करेज जुटाते हुए यहाँ पर दिख रहे हैं। और कई लोगों के केस में गाइज हमारे पास break through just below eight of wands आया है। सो गाइज एट नंबर यहाँ पर किसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। देखिए यहाँ पर एट नंबर है हमारे पास दो बार, और यहाँ पर हमारे पास सक्सेस ब्रेक थ्रू का कार्ड आया है। सो गाइज यहाँ पर क्लियर कट यहाँ पर कम्युनिकेशन मिलता है आपके पार्टनर की तरफ से कि अब बस बहुत हो गया है, nextaction उनको लेना है और उन्होंने अपने दिल में सोच लिया है, वो आपको प्यार करते हैं, आपके बिना रह नहीं पा रहे हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, आपके आपका साथ चाहिए उनको। ओके और गाइज आप में से जो लोग मैरिड पर्सन के साथ में डील कर रहे हैं वो भी देखिए कुछ खासे यहाँ पर मुझे खुश तो दिखाई नहीं दे रहे हैं, लेकिन अपनी फैमिली में जैसे तैसे एडजस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। और स्पेशली जो लोग मैरिड पर्सन के साथ डील कर रहे हैं गाइज यहाँ पर चीज़ें आपके लिए कुछ ज़्यादा बेहतरीन मुझे दिखाई नहीं देती है। आपके पार्टनर मुझे कोई एक्शन मोड में नज़र नहीं आते हैं और ना ही वो इस रिलेशन को आगे ले जाने के बारे में कुछ सोचते हुए मुझे दिखाई देते हैं। ओके सो गाइज यही थी आपकी छोटी सी प्यारी सी रीडिंग। अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो please do like, subscribe and share. और मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।